आज हमारे साथ बहुत धर्म के जानकार सुधीर राज सिंगी है और हम उनसे जानेंगे कि असोख विजे दस्मी क्या है सुधीर राज सिंग जी बताईए हमें देखिए असोख विजे दस्मी का जो प्राचीन और प्राना नाम पाली प्राकतिक के अंदर है जो माना जाता है वो है अकलंग बोधनिय या अकलंग बोधने अकलंग बोधनिय या अकलंग बोधनिय या अकलंग बोधनिय या इसका प् मतलब है कि बोधी तत्व से यानि बुद्ध की जो एजूकेशन है उसके तत्व से उसको लाबान बित करना या उसका फाइदा उठा कि उसको ठीक करना तो इसका प्राची नाम अकलंग और बोधनी है जो आज तक भी अकाल बोधन के नाम से फेमस है हिंदी में इसको अकाल बोधन बोलते हैं अगर आप कहीं दशरे का नाम का परियावाची डूनेंगे तो आपको एक परियावाची की नाम में अकाल बोधन शब्द भी मिलेगा तो अकाल बोधन अकाल का मतलब यहां ऐसा नहीं है अकाल का मतलब अकलंग से है अकलंग का मतलब डिशीज से बीमारी से तनकी और मन से है बारिस का समय लगवग लगवग खमाप्त हो गया पूरी तरे से दो महिने जो असाड में जितने भिक्कुत है जो बसावास को जाते हैं घर पूरी तरे से बंद हो जाते हैं काम बंद हो जाते हैं उसको ढ़ाई मेना बीच चुका है। और अश्विन का जो सुकलपक्ष है, यानि अश्विन का जो चंद्रमा आगे बढ़ने लगा है रोश्णी की तरफ, उसको दस दिन होने जा रहे हैं। इन दसो दिसों के अंदर, क्योंकि समय देखी आप कैसा है कि पवारणा का समय आ रहा है, पवारणा का मत्दब है कि भिक्कों की बिदाई का समय आ रहा है, आप पवारणा उस सब होने वाले हैं और भिक्कों अपने-पने सिक्षा देने के काम पे जाने वाले हैं, वो बिहार छोड़ेंगे जब वो बिहार छोड़ेंगे तो वो त्यारी कर रहे हैं और उधर जहां वो रहे हैं वो जो सिक्षक हैं और खास तोर जो महिला हैं वो दस पारमिताओं की अच्छी तरह से अभ्यास कर रहे हैं साधना कर रहे हैं पैक्टिस कर रहे हैं उपोसत के सा क्योंकि भिक्को जाने वाले हैं और पढ़ाई का समय पूरी तरह से चरंपे हैं और भिक्कों के लिए चीवर जो पिछले धाई महने से लगातार बुन रहे हैं उसकी भी स्पीड आ गई पढ़े है क्योंकि उसको त्यार करना है कौन सा चीवर है कुछ साधार चीवर नहीं है हतिम चीवर है हाथ से बनाया हुआ कपला है हाथ से बनाई हुई चादर है जो सारे भिक्कों को दी जाएगी हर घर में त्यार हो रही है तो उसका उल्लास का है उल्लास किसलिए है क्योंकि आपने देखा होगा दस दिन पूरे होने वाले हैं, हतीन चीवर हमारा पूरे होने वाला है, भिक्कू आगे एजूकिस के लिए जाने वाले हैं, और जो महिला हैं हमारी खास्तोर से, जिनको हम देवी बोलते हैं, देवी कौन सी महिला होती है हमारी, जो पंच सील का पालन करती है, जो महिला पंच और देविया ने करेगा वो मनष्छ से कहलाई जाते हैं तो वहाँ घर में पंच्छिल का पालन जोड़ से चला है तो सारी देविया यानि जितने भी महिला हैं वो सब देविया की शकल में अक्तियार होके काम को आगे बढा रही है और बड़ा दुर्गम काम करनी है दुर्गम काम किसली है क्योंकि एक-एक मानिता को बढ़ाना विपस्टना के थो विपस्टना करने में अपने आप में एक दुर्गम काम है अपने मन को साधना, अपने सरीर को साफ करना मन को साफ करना, सरीर को साफ करना दुनिया का सबसे दुर्गम काम है हम आपको कहें कि आप ये घर साफ की दिजिए बड़ा आसान है हम आपको कहें ये कपड़ा साफ की दिजिए ये बड़ा आसान है हम आपको कहें कि आप ना लेजिए सरी साफ कीजिए बड़ा आसान है मगर मन कितनी गंदियों से लिप्टा हुआ है कितना गंदियों से लिप्ट है हमें नहीं पता चलता सुयम को पता चलता है कि वो साफ हो रहा या नहीं है बार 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 जाता है अच्छा खाना देख के भागेगा कोई वेबचार देखके भागेगा कोई शौक देखके भागेगा कोई ऐसा काम जो करने के लिए मना किया है उसे देखके भागेगा तो उसको कंट्रोल करना और उसको सुद्ध करना सबसे दुर्ब्रम काम है और वो सारी सारी देवियां जो पंसिर का पार्ण करती है वो कर रही है तो ऐसे करके दसमें दिन उल्लास और पूरा-पूरा हर्स का वातरवन जगे-जगे होता है बहुत-बड़े शहर नहीं है आज की तरह जैसे आज टोकियो है आज जैसे दिल्ली है आज जैसे न्यू यार्क है आज जैसे मुंबई है ऐसे सहर नहीं है चोटे-चोटे सहर है या कस्वे है या चोटी-चोटी जगे और सब जगे यह उल्लास का वातरवन है और सिर्फ नेपाल और नेपाल की जो भारत का तराईवाला छेत्र है जिसको हम उडिसा बोलते है या जिसको हम बिहार आज की डेट में बोलते है या वेश्ट मंगाल बोलते है उस जगे है भारत में पूरे में आज की डेट में मना जाता है मगर वहां से आरम हुआ है चला वहां से है बना वहां से है पूरा क्यों मना है दस पार्मिताओं का बहुत ज़्यादा पालन करके आदमी अपनी पार्मिताएं मजबूत करता है अपने जीने के नियमों को मजबूत करता है पार्मिता मतलब दस कठोर नियम जिन से बोधी सत्व या बुद्ध बन सकता है उन नियमों को तो इसका एक बोधी का पखवडा बनाया हुआ है बुद्ध पाली के अंदर आता है बोधी पखिक यानि बोधी का पखवडा तक पुरा बोधी पखवडा इसके लिए है क्योंकि आगे के जो पांस दिना आने वाले है जो अभी दसमी है फिर एक दसी आएगी और फिर 14 आएगी और फिर पूरन मासी आएगी यानि पूरन मासी तक उल्लास होगा मौन ब्रट तूटेगा, लोग खुशियां मनाएंगे अच्छा-च्छा खाना खाएंगे भिक्कों के लिए चीवर ददान करेंगे और भिक्कों को पबारना करेंगे यानि उनको बिदा करेंगे और वो भिक्कों को जाएंगे इस चीवर जो शत्ते हैं उनको धारन करना अर्य धारन जिसको अराधना बोलते हैं आज़ की जिट में वो भी है और अकाल बोधन भी इसका हिंदी में है अकाल का बोधन का मतलब आपको बताया अकलंग व्यादी एक इसका जो अब नाम चलता है जो भारत के लिए चलता है वो बड़ा मशूर नाम है उसको बोलते हैं दस अरा या दशेरा दस अरा या दशेरा जैसे जैसे अबरंस होता जाता है वैसे वैसे नाम बढ़ते जाते हैं दस अरिया बेसे करें ये नाम बना हुआ है दस अरिया दस अरिया का मतलब है कि दस वो बातें जो सत्ते होती है अरिया आप जानते हैं अरिया माग होता है जिसमें चार सत्ते होते हैं तो दस अरिया और एक अरिया का मतलब सत्त्रू भी होता है और एक अरी का मतब धम चकर भी होता है तो प्राकर्तिक धम चकर चलने वाली दस बातें ये दस बातें जो आप ने हरा दी है ये दस बातें जो आप अपनाते हैं ऐसे करके इसके कैई सारे अबहरांस होते चले गए और इसका नाम धसरा भी पड़ा एक दसरा ऐसा भी लोग बताते हैं कि जो मौरे कालीन दस राजा थे उनके सिध्धानतों को और उनके राज्य को हराने के बाद दसरा लोग मनाते हैं खुशी में उनको हरा के यहां जिन लोगों ने उनको हराया और उनका राज्य हरपा उस खुषी में ऐसा मनाते हैं ये इसलिए थोड़ा संबप परीत नहीं होता क्योंकि राजा अरलेलग काल में रहे हैं और सबसे आखीर में जो राजा रहे हैं उनका नाम रहा है पुश्य मित्र संग और ब्रंधत क्योंकि पुश्य मित्र संग ने हराया और ब्रहंदत हारे, ब्रहंदत थे दसमे मौरेर राजा, मगर अचानक कोई पुष्चे मतर नाम का व्यक्ति किसी ब्रहंदत राजा के तलवार मार दे और वो मर जाए, तो सत्ता नहीं मिल सकती, एक आदमी के मनिसे क्योंकि जो पबलिक है वो पूरी बगावत कर देगी, और जो पूरी पबलिक है और जो सेना है, वो पूरे पूरे जो इसमें एडमिस्टरिस में लोग हैं, जो उनके मंतरी हैं, वो सारे एक सारे बगावत कर देगी, जंता बगावत कर देगी, तो यह ऐसा नहीं है कि एक दिन में अचानक ब्रहंदत की हत्या हो गई और पुष्चे परोबार आडमरों का हट गया, उन्होंने बुद्ध की फ्लॉस्पिय और बुद्ध के राजाओं को मानने के सड़ियंत तवी से रचने सुरू कर दिये, उन्होंने धीरे धीरे बुद्ध की जो एजूकरिसंती उसके अंदर भेष्टा चार डाले, लोगों के मन में भेष होते चले गए, इसलिए जब भेष्ट की हत्या हुई तो कहीं भी कहीं कोई चिंगारी नहीं आई, और एक ही रात में जो लोग भेष बदल के चीवर लेके भिक्कु बने थे, उन्होंने भिक्कु फैंक दिये और एक रात में वो भिक्कु वाले लोगों के खिलाफ हो गए यह इस तरह से क्रांती प्रतिक्रांती आपस में चलती है, तो चीवर जो त्यार होता है और भिक्कु त्यार होते हैं तो दान भी लोग देते हैं, दान देते हैं यह दान देनिक परंपरा है, कहते हैं कि राजा हस वर्दन गंगा घाट जिसको हम कम का मिला यानि कुम का मिल मिला बोलते हैं कंब का मतलब अच्छे कर्मों का मिला जहां लगता था जहां पारेमिताओं को पूरा करते थे एक दान की पारेमिताओं बहुत बड़ी है जो दस पारेमिताओं के अंदर ऐसा आता है राजा असोक ने 84,000 जो भगवार मुद्द की ऐसी बाते थीं जो लाद दाइक बाते थीं सुत्त जिनको बोते थे 2000 उनके सिस्सों के और 82,000 उनके उन सबकी पत्थर की किताब बनवाई क्योंकि कागश तो था नहीं गत्ता भी नहीं था विश्कार नहीं हुआ तो लोगों को पढ़ाने के लिए पत्थर की किताबे बनवाई पत्थर के सिला लेक बनवाए और 84,000 एरान से लेके और नेपाल पूरे तक और परवा तक वो लगवाए जब वो बनके पूरे हो गए तो राजा ने एनाउंस किया कि आज हम सेम वही दिन दसमी के दिन और उ असोक के समय के बाद में इसका नाम असोक विजदसमी पढ़ गया और असोक का पूरा नाम बहुत ही घजब का है असोक का पूरा नाम असोक धम प्रियदसमी प्रियदसी चंड प्रिजंड धम चकवती समराट असोक होता है तो उसके नाम से यानि उस राजा के नाम से इसको जाना जाता है मगर वो राजा पहले राजा नहीं है जिनके नाम से यह जाना जाता है इससे पहले और इसके बाद में भी विजय दस्मी ऐसे ही मनती रही बुद्ध के समय के बाद से और आज तक भी क्योंकि जितने भी लोग आए और जितने भी लोग गए उन्होंने पूरी पूरी विजय दस्मी उसी के हिसाब से मनाने का प्रण किया भारत में जब ब्रंदत की हत्या हुई तो भारत से धंब चला गया और धंब जाते ही भारत की सौने की चड़िया उड़ गई भारत की जो सिक्षा थी वो उड़ गई भारत अनपढ हो गया भारत गरीब हो गया और भारत कमजोर हो गया क्योंकि जो इरान से लेके और बर्मा तक राज था वो सारा राज देरे टुकडों में समिट में आ गया और असोक के बाद में कोई राजा ऐसा नहीं हुआ भरंदत के बाद में कोई राजा ऐसा नहीं हुआ जो उस राज को बचा सके सारे राजा जितने भी आए वो निकम्मे राज आए उनको राज करना आता ही नहीं था वो capable ही नहीं थे वो उसके लायक ही नहीं थे सारे निकम्मे और नालायक लोग आए और उन्हें भारत के टुकले टुकले कर दिये और भारत को हज़ारों टुकडों में मन से तन से और जमीन से बाठ दिया और विदेशी लोगों का भारत के अंदर कबजा हो गया और भारत छिन बिनसा हो गया इसलिए धम में बड़ी ताकत है बावा साम अम्बेट करने हैं इसी धम की ताकत को जानते हुए 23 अक्टूबर 1935 में यवला में धम को जानने की और धम में आने की घुशना की थी और 21 साल तक धम का गहरा दिन करने के बाद 14 अक्टूबर 1956 को नागपुर में उन्होंने दिक्षा ली और भावा साव अम्बेट करने जो धम की दिक्षा दी वो ठीक भगवान बुद्ध के कह नुसार उनकी जो उन्होंने आगे का समय बताया था उसके नुसार किיע 1.500 साल बाद धम का चक्ड दुबारा चलेगा और भारत दुबारा से बौध में होगा और यहाँ प्रबुद्ध भारत कहना जाएगा यहाँ रफ़ार से सानु छिढ्बा होगा ऐसा करके उन्होंने 1956 चपन में 10 लाख लोगों को नागपुर में दिख्षा दी जीवन में एक वार एक बहुजन आदमी को कम से कम दस्मी वाले दिन नागपुर में जरूर जाना चाहिए क्योंकि नागपुर हमारी वो भूमी है जहां से धम का चक्र दुबारा से बावासार में चलाया और वहां ह चांती का उब्देश देने के लिए ये धमचक दुबारा से परवरतर होता है 62 धमचक के स्वार है मगर 62 धमचक खाली 62 नहीं है इससे पहले भी हुए है मानने वर कासी राम जी ने 2003 के अंदर गोशना किती कि वो 6 करोड लोगों को धम की दिख्षा दिलवाएंगे बीच मे असमें उनके उस्वास से खराब हो गया वो नहीं दिर्वा पाए उनका ये जो प्रामिस है ये अभी अधूरा है ये वाइदा अभी अधूरा है लोगों को ये वाइदा पूरा करना है सब लोग इस काम में लगे हुए हैं पूरे देश में धम का वातरान बहुत तेशे ब का मतलब है खाली धम का कोई महर लगाना इसका कोई फाइदेबन चीज नहीं है तो सिंदु घाटी की संभेता में भी धमचक पवतन हुए है क्योंकि वहाँ जो मूर्ती मिली है उसमें चीवर पहने हुए लोग है भगवार बुद्धर धमचक कर पवतन किया था लगभग 26-25 साल के बीच में समराथ असोक ने किया सिंदु घाटी में हुआ और राखी गड़ में लगबग 7-8 साल पहले भी जो बुद्धिष लोग है उनका डियने के साब से वो पाई जाते हैं इस तरह से भारत में और पहले भी अगर जाएंगे तो 28-28 बौद्धों का भी थियास हो आने वाला है परसों उसकी पूरे देश को बदाई है और ये बहुत लोगों का पहला धमचक भी हो सकता है धन्यवाद